हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं Prashant Kumar Shukla advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे राजस्थान हाईकोर्ट का एक लेटेस्ट judgement के बारे में, जिसमें NDPS के मामले में आया है। यह जो judgement है वो अगस्त के महीने का है और जैसे कि आप लोगों को केस टाइटल से ही पता चल गया होगा और थंबनेल से ही पता चल गया होगा। तो जहां राजस्थान हाईकोर्ट ने गलत पहचान के कारण पुलिस द्वारा आरोपी के खिलाफ जो दर्ज NDPS के एक मामले को रद्द कर दिया। आइए जानते हैं इस पूरे इंपॉर्टेंट judgement को, इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पहली बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो जहां राजस्थान हाईकोर्ट का एक लेटेस्ट judgement आया है, जहां पुलिस द्वारा NDPS के एक मामले में गलत तरीके से दर्ज किए गए एक व्यक्ति को उसकी पहचान के बारे में कोई जांच किए बिना जो केवल सह आरोपी के बयान पर भरोसा करते हुए राहत दी। मामले में पुलिस ने एक व्यक्ति के पास नशीले पदार्थ बरामद करने के बाद उसे गिरफ्तार किया था और गिरफ्तार व्यक्ति ने पुलिस को बताया कि उसने एमपी के सुजानपुर गांव के रहने वाले एक व्यक्ति के नाम के व्यक्ति से मादक पदार्थ खरीदे थे। इसके बाद आगे जांच किए बिना पुलिस ने याचिकाकर्ता को गिरफ्तार कर लिया और उस पर NDPS अधिनियम के तहत आरोप लगाया गया। याचिकाकर्ता की पहचान को साबित करने के लिए पुलिस द्वारा गांव के किसी भी गवाह से पूछताछ नहीं की गई और इसके अलावा यहां तक कि ट्रायल कोर्ट ने याचिकाकर्ता के खिलाफ जो आरोप तय किए, जिसके खिलाफ याचिका को हाई कोर्ट के समय प्राथमिकता दी गई। याचिकाकर्ता ने यह तर्क देने के लिए कई दस्तावेजी सबूत भी पेश किए थे और उसका जो नाम था, बल्कि जो उसका जो एक्चुअल में नाम था, उसने अपना अपना Aadhaar card, voter ID card और स्कूल प्रिंसिपल का सर्टिफिकेट, यानी कि हाई स्कूल की मार्कशीट, ड्राइविंग लाइसेंस, आवासीय प्रमाण पत्र और गांव के स्थानीय ग्राम पंचायत के जो सरपंच द्वारा जारी प्रमाण पत्र सामने रखा था। अदालत ने कहा कि सभी सामग्री से पता चलता है कि याचिकाकर्ता सह अभियुक्त के बयानों में पेश होने वाला व्यक्ति नहीं था, बल्कि एक अलग नाम वाला कोई अन्य व्यक्ति था। अदालत ने कहा कि किसी भी प्रत्यक्ष सामग्री की कमी की स्थिति में यह साबित करने के लिए याचिकाकर्ता वही व्यक्ति था जिसका सह अभियुक्त ने उल्लेख किया था, उसे केवल सह अभियुक्त के बयान के आधार पर आरोपी के रूप में शामिल नहीं किया जा सकता है। राज्य के वकील ने यह तर्क दिया कि आरोप तय करने के चरण में सबूतों की सावधानीपूर्ण सराहना की अनुमति नहीं दी गई थी, लेकिन केवल संदेह आरोपी को मुकदमे का सामना करने के लिए कहने के लिए पर्याप्त था। वकील द्वारा तर्क को खारिज करते हुए अदालत ने कहा कि इस तरह का संदेह कानूनी रूप में स्वीकार साक्ष्य पर आधारित होना चाहिए, जिसका उपयोग मुकदमे के दौरान अभियुक्त के खिलाफ किया जा सकता है, जिसके अभाव में निष्पक्ष अपराधी मुकदमा चलाने उसके मौलिक अधिकारों की रक्षा की जानी चाहिए।
इसका कोई दूसरा संदेह नहीं है। अपराध की होने का संदेह आरोपी को मुकदमे का सामना करने के लिए कहने का एक आधार होगा या संदेह कानूनी रूप से स्वीकार साक्ष्य पर आधारित होना चाहिए। यदि याचिकाकर्ता के खिलाफ कोई कानूनी सबूत नहीं है जिसका वो उपयोग मुकदमे के दौरान किया जा सकता है, तो याचिकाकर्ता के मौलिक अधिकार के निष्पक्ष आपराधिक अभियोजन के लिए एक संरक्षित करने की आवश्यकता है। अदालत ने यह भी कहा कि याचिकाकर्ता के पहचान के रूप में जो है व्यक्ति को जोड़ने का कोई भी सबूत नहीं था जिसे सह अभियुक्त द्वारा नामित किया गया था, बल्कि याचिकाकर्ता का जो असली नाम को साबित करने के लिए विपरीत सामग्री मौजूद थी। उप जो इसमें विश्लेषण में कोर्ट ने पूरी तरह से अवहेलना करते हुए याचिकाकर्ता के खिलाफ जो आरोप तय करने के ट्रायल कोर्ट के आदेश का अवैधता और अनुचित से पीड़ित बताया गया था और याचिकाकर्ता बिना किसी आरोप के रिहा कर दिया गया। तो ये इस केस का इम्पोर्टेंट फैक्ट था। आशा करते हैं ये आपको ये फैक्ट समझ में आया होगा, इसके इंपॉर्टेंट ग्राउंड को आपने समझा होगा। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।